सो हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Delhi University एडमिशन आपके जो हैं स्टार्ट हो चुके हैं और CSAS का फेज़ टू आज से स्टार्ट होने वाला है। तो आज जो आपका ये फेज़ टू स्टार्ट होगा, इसमें कुछ बातों का आपको विशेष ध्यान रखना है। अगर ये आप ध्यान नहीं रखते तो बाद में आपको इतना पछताना पड़ेगा कि आपका बाद में कुछ सुधार भी नहीं हो पाएगा। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो है। कोर्स और कॉलेज भरते समय आपको बस ये गलती नहीं करनी। important tips है जो मैं आपको बताऊंगा, वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं रखूंगा, कम से कम बातों में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपको दूंगा। सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपका कोई भी डाउट हो तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, मेरा यूजर नेम आप सभी के स्क्रीन के सामने दिया हुआ है। तो चलिए फिर अब हम शुरू करते हैं अपनी आज की इस जानकारी को। सबसे पहली बात तो मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जब एक बारी आपका ये पोर्टल स्टार्ट हो जाएगा, आपका जो है ये फिलिंग का प्रोसीजर स्टार्ट होगा फेज टू का, सबसे पहले तो आप जल्दबाजी मत करना। बहुत लोग क्या करते हैं, स्टार्ट होते ही और फिल करना शुरू कर देते हैं। आपको वेट करना है। यूट्यूब आपके लिए बहुत ही बड़ा हेल्पर बनने वाला है। आपको बहुत सारे चैनल्स पर बहुत सारी वीडियोस मिलेंगी जो आपको पूरा एक एक स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि कैसे फॉर्म को फिल करना है। मैं यहाँ किसी एक चैनल को नहीं बोल रहा, बहुत सारे लोग हैं जो आपकी हेल्प करने के लिए तैयार बैठे हैं। बस आपको वेट करना है, वीडियोस को अच्छे से देखिएगा, कौन सी गलती और बच्चे कर रहे हैं उनको करने से बचिएगा, और जब पूरा आप समझ लें प्रोसीजर भाई किस तरीके से हो रहा है उसके बाद ही फिल करना, ठीक है। नंबर वन तो ये बात हो गई आपकी कि वेट करना है, पेशेंस रखिए, आ गया है आपको ही फिल करना है, वो चलेगा, अभी बहुत लंबा प्रोसेस है ये, आपको जल्दबाजी नहीं करनी। फिर उसके बाद है फिल मैक्सिमम कोर्सेस। ये गलती बहुत बच्चे करते हैं कि मान लो वो ट्वेल्थ पास हो गए, अब वो चाहते हैं कि भाई मुझे तो Pol science honours में एडमिशन लेना है, और सी एस ई एस के जो आपका ये फेज टू है इसमें आपने सिर्फ एक ही कोर्स ले लिया Pol science honours. आपसे बोला गया भाई बाकी कोर्स में क्यों नहीं अप्लाई किया, आप कह रहे हो कि नहीं मुझे तो बस Pol science honours करनी है। भाई अगर Pol science honours में आपका नहीं आता नंबर तो आपको कोई और कॉलेज नहीं मिलेगा, ना कोई और कोर्स मिलेगा। तो आपको ज्यादा से ज्यादा कोर्सेज को ऐड करना है, जितना ज्यादा कर सकते हो, pol science honours, history honours, ठीक है, Hindi honours, English honours, BA programme, जितने ज्यादा से ज्यादा कर सकते हो वो करना। और कोर्सेज को भी आप प्रेफरेंस वाइज लगाना, ठीक है, कि आपको सबसे टॉप प्रायोरिटी आप किसको देते हो, किस कोर्स को। अगर Pol science honours करना चाहते हो तो नंबर वन पे रखना आप उसे, और कोर्सेज के अंदर भी प्रायोरिटी का और प्रेफरेंस का आपको बहुत खास ध्यान रखना है, ठीक है। ऐसे ही नहीं रैंडमली आपने कोई भी कोर्स ले लिए, बाद में पता चल रहा है सीट एलोकेट हो गई तो कहीं और ही पहुंच जाओगे आप किसी और कोर्स में। सो आपको क्या करना है, कोर्सेज का बहुत ध्यान रखना है। मैक्सिमम कोर्सेज भरोगे तो Delhi University भी यही कहती है कि आपके चांसेस उतने ही ज्यादा होंगे सीट मिलने के आपको, ठीक है। अब दूसरा नंबर मैक्सिमम कॉलेजेस, ठीक है, और कॉलेजेस भी ऐसे ही रैंडमली मत भरना, कॉलेजेस के लिए आपको प्रेफरेंस डालनी पड़ेगी कि भाई अगर आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट में हो रहा है, फर्स्ट राउंड में हो रहा है, तो सबसे पहला कॉलेज कौन सा था आप जिसको आप प्रेफरेंस देते हो। तो ये ना हो कि आप किसी ऐसे बिलो एवरेज कॉलेज को टॉप पे डाल दें रैंडमली किसी की भी वीडियो देख के और ऐसी मतलब लिस्ट बना दो अपनी भाई जल्दबाजी में। कोर्स को देख लेना अच्छे से, उसके लिए कॉलेज कौन सा अच्छा है, प्रेफरेंस सही से बनाना।
मैंने अपने इसी चैनल पर प्रेफरेंस बना रखी है BA program, pol science honours, Hindi honours, English honours सभी की। अगर आपको वो वीडियोस देखनी है तो मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप प्रेफरेंस शीट देख लेना, आपको कॉलेजेस पता चल जाएंगे कि भाई ऊपर से नीचे तक कौन से लिखने हैं मुझे। ऐसा ना हो आप बीच से नीचे फिर ऊपर आ जाओ या आपका सीक्वेंस बिगड़ जाए या ऐसा कोई भी आपकी तरफ से जो है ग्लिच ना हो, क्योंकि इसके बदले में आपको बहुत भारी आपको कुछ फिर चुकाना पड़ सकता है कि अगर आप किसी गलत कोर्स में पहुंच गए हैं, किसी गलत कॉलेज में। ये हो गया। अब आपको प्रेफरेंस आपकी बहुत केयरफुली फिल करनी है, ठीक है। ये मैंने आपको बता ही दिया है कि आज ही आपका अगर पोर्टल स्टार्ट हो रहा है, ये फेज टू स्टार्ट हो रहा है, तो आपको प्रेफरेंस भरते समय बहुत सावधानी रखनी है। ज़्यादा से ज़्यादा कोर्सेज भरने हैं, ठीक है, कॉलेजेस ज़्यादा से ज़्यादा लेने हैं आपको। प्रेफरेंस को बहुत ही प्रायोरिटी बेसिस पे फिल करना है कि अगर आपको प्रायोरिटी के हिसाब से देखा जाए तो सबसे पहले कौन सा कोर्स चाहिए, सबसे पहले कौन सा कॉलेज चाहिए, फिर उसके बाद दूसरे नंबर पे आपको कौन सा चाहिए, तीसरे पे कौन सा चाहिए, इस तरीके से लिस्ट बना लो अपनी और उसके बाद वहां पे करना। रैंडमली मैं बार बार बता रहा हूँ, अगर आपने ये गलती करी रैंडमली फिल करने की तो बाद में वो हो जाएगी, फिर वो सीट एलोकेट आपकी प्रेफरेंस और प्रायोरिटी के हिसाब से, फिर आपको होगी गलती, <clears throat> फिर आपको गलती का एहसास होगा। सो यही सब बातें आपको ध्यान रखनी है। बाकी मैंने बता ही दिया है, फॉर्म फिलिंग प्रोसीजर आपको बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाएगा। आप बस यूट्यूब पे सर्च मार देना, आपको बहुत सारे चैनल्स मिल जाएंगे, एक नहीं बहुत सारे, तो आप कहीं से भी देख लेना। बस आपका फॉर्म आपको केयरफुली फिल करना है, कहीं भी कोई गलती ना हो आपकी तरफ से, जल्दबाजी ना करें और वेट करें। हो सकता है पोर्टल स्टार्ट होने में कुछ ग्लिचेस दिखाए, किसी का पोर्टल ना खुले, सर्वर डाउन हो जाए, तो आपको वेट करना है, सब्र रखिए, आपका प्रोसेस बहुत लंबा चलने वाला है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को आप शेयर भी करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद।